Hello everyone, आज हम यहाँ पर पढ़ेंगे inverse trigonometric function और inverse trigonometric function में आपके पास जो MP board 2019 के अंज़ जो question आये था वो आपके पास क्या आये था देखी मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर आपसे पूछा था range of sin inverse x तो आपको यहाँ पर जितने भी trigonometric ratios होते हैं उन सब की आपको range पता होना चाहिए sin inverse x की जो range होती है वो आपको हम बता दे sin inverse x की जो range होती है वो pi by 2 minus pi by 2 से pi by 2 के बीच में होना चाहिए या minus pi by 2 होना चाहिए देखी इस break it का मतलब होता है कि आपके पास यहाँ पर जो range है वो हमारे पास minus pi by 2 हो सकती है और plus pi by 2 भी हो सकती है मतलब इसका मतलब है pi by 2 का 90 degree और इसका मतलब है plus 90 degree मतलब 90 degree को भी आप x की value यहाँ पर बोल सकते हो इसका angle minus 90 degree भी हो सकता है और उसके बीच में 90 से minus 90 की बीच में जो आता है जैसे कि हमारे पास minus 60 आ गया minus 30 आ गया minus 45 आ गया या फिर हमारे पास plus में 30 आ गया तो totally मिलाके minus pi by 2 से pi by 2 के बीच में या minus pi by 2 भी हो सकती है तो यह रही आपकी range अब देखी यहाँ पर 2019 में sign inverse से पूछा था तो ज़रूर नहीं है कि 2021 के अंदर यहाँ से पूछें लेकिन यह है कि आपके पास यहीं से question बनेगा one marks के अंदर तो देखी यहाँ पर अगर हम बात करें cos inverse लेकि में sign का जो उल्टा होता है sign का जो भाई होता है वो होता है cos inverse x तो cos inverse x में क्या है कि इसकी जो range होती है minus pi by 2 से plus pi by 2 के बीच में और साथ में minus pi by 2 और plus pi by 2 भी हो सकती है तीके उसके बाद देखीएगा यहाँ पर exception किसका होता है यहाँ पर होता है आपके बाद 0 का यानि कि आपके बाद 0 नहीं होना चाहिए तो x की value क्या होना चाहिए minus pi by 2 भी हो सकती है और pi by 2 भी हो सकती है और इसके बीच में जितने angle आ रहा है सारी values को आप यहाँ पर लिख सकते हो तीसरे number पर हमारे पास spoon आता है तो भई यहीं पर मैं एक और बना रहा हूँ sine, cosine, उसके बाद होता है यहाँ पर 10 inverse यह क्या है तीनों जो हैं मिलते जुलते हैं तो आप देहन रखेगा यहाँ पर आपके बास क्या होता है ऐसा bracket आता है इसको open bracket बोलते हैं और इसका मतलब होता है कि 10 inverse है 10 inverse x तो इसकी range क्या होगी minus pi by 2 से plus pi by 2 के बीच में minus pi by 2 से plus pi by 2 के बीच में होगी तो चलिए हम यहाँ पर इसके base पर question करते हैं और आगे आपको यहाँ पर मैं और बता ही दिता हूँ fourth number पर हमारे पास यदि sign के बाद हम लेते हैं cos inverse x तो इसकी range क्या होना चाहिए तो इसकी range होती है 0 से pi के बीच में यह 0 भी हो सकती है और pi भी हो सकती है क्योंकि यहाँ पर जो bracket लगा है यह बड़ा वाला bracket लगा है इसलिए यहाँ पर आप इसको समझ जाएए ठीक है fifth number पर हमारे पास cos का उल्टा होता है sec inverse x cos का cos का उल्टा sec inverse ही होता है तो यहाँ पर आपके बाद 0 से pi के बीच में होना चाहिए और 0 भी ले सकते हो pi भी ले सकते हो बट यहाँ पर आप क्या नहीं ले सकते है तो आप यहाँ पर pi by 2 नहीं ले सकते है इसकी value sec inverse x जब होगा और आपस principal value निकालने को question आएगा तो उसमें आपकी पास value क्या नहीं हो सकती pi by 2 नहीं हो सकती अब six number पर देखिए यहाँ पर इससे बनेगा क्या cot inverse x तो cot inverse x जो होता है यह किसको belong करता है 0 से pi के बीच में 0 से pi के बीच में होना चाहिए जब cot inverse x होगा तो जो x की value है 0 से pi के बीच में होना चाहिए अब आप सोच रहोगे सर यह सब काई के लिए तो देखिए यह हमारे पास principle value निकालने में इसका बहुत महत्वण योगदान होता है सबसे पहले आप यहाँ पर देखिए द्यान से only आप यहाद रखिए कि sin inverse x की range क्या होती है तो sin inverse x की range minus pi by 2 हो सकती है और साथ में plus pi by 2 और इन दोनों के बीच में जितने angle आते हैं वो हमारे पास value होगी तो देखिए आज का जो 2.1 है उसमें आप से पूछा है क्या principle value principle value of principle value of sin inverse और यहाँ पर आपको दिया है minus में 1 by 2 question बहुत simple है आपको 100% guarantee ले रहा हूँ हमें या तो आपसे यह formula पुछेंगे one marks के अंदर या फिर आपसे यहाँ पर value दी जाएगी जो भी आपको angle दें उसका आपको क्या निकालना है principle value अब यहाँ पर principle value इसकी निकालना है सबसे पहला काम यह होगा कि हम इसको late कर ले sin inverse minus one upon two को हम late करना है क्या y late करने या theta जो भी आपको late करना है तो हमें यहाँ पर sin inverse minus one upon two है मतलब हमें y की value निकालना है यह कितने degree की value है समझ गए ना तो sin inverse को इदर लेके जाएंगे minus का one upon two इस sin को इदर लेके जाएंगे तो यह हो जाएगा sin y और अब आपके पास या इसको हम ऐसा लिख सकते है sin y is equal to minus में one upon two अब आप यह देखेंगे जो one upon two है वो sin कितने degree की value है तो sin 30 degree is equal to one upon two होता है अगर हम इसको πाई की form में देखें तो यह πाई by six की value है जो की one upon two होगी clear तो यहाँ पर देखें हमारे पास क्या हो जाएगा sin y is equal to इस one upon two की जगा पे में लिख सकता हूँ कितना πाई by six अब यहाँ पर मेरे पास जो minus होता है तो वो कहाँ चले जाता है minus sin theta अगर हम देखें तो आपने 10th class में 11 में पढ़ा होगा sin minus theta is equal to minus sin theta होता है तो जो मेरे पास minus है sin y is equal to यह हो जाएगा sin minus में pi by six अब आपको यह ध्यान में रखना है we know that हम जानते है range of sin inverse x sin inverse x की जो range होती है वो हमारे पास क्या होती है मैंने अभी आपको बताया था आप previous वीडियो में देख सकते है यह होती है minus pi by two से लेकर plus pi by two के बीच में या minus pi by two भी हो सकती है और pi by two भी हो सकती है तो अब यहाँ पर आप ध्यान दो इसका मतलब है 90 है ना और 90 छोटा अगर होगा तो minus 60 होगा minus 45 होगा minus 30 होगा या 0 होगा यहाँ पर क्या है pi by six से यानि कि 30 डिग्री है तो 30 डिग्री तो हो सकती है ना क्योंकि इसकी range क्या है minus pi by two से plus pi by two के बीच में या minus pi by two या plus pi by two भी हो सकती है तो हमें यही देखना है अगर range लाइक कर रहे हैं तो बिल्कुल हम यहाँ पर लिख देंगे minus one upon two की question number जो second है यह तो हमारे पास first question था question number second देखिए second question में आपके बास यहाँ पर कितना दिया है ध्यान से देखेंगे आप cos inverse और आपको दिया under root three upon two तो यह हमारे पास question number second है इसके अंदर सबसे पहले हम लिखेंगे let y is equal to cos inverse under root three by two तो आप यहाँ पर देखिए मेरे पास जो value है cos inverse under root three upon two है इसकी principal value find करना है यहनि मुझे यहाँ पर angle निकालना है ठीके तो सबसे पहले मैंने इसको calculate कर लिया y या तो आप x late कर लो या जो भी आपके समझ में है आप late कर सकते हो तो cos inverse x को मैंने late कर लिया y अब इस cos inverse को इधर लेकर जाएंगे तो हमारे पास बचेगा under root three upon two इस cos को इधर लेकर जाएंगे तो यह हो जाएगा cos y ठीके अब और करके हम यहाँ पर लिखेंगे cos y is equal to इसको हम बहुश सकते हैं under root three upon two अब हमें देखना है कि under root three upon two cos की form में कितने degree की value होती है very very difficult work है न यहाँ पर आपको पता होना चाहिए cos 30 degree की value under root three upon two होती है तो cos y is equal to इसकी जगा पर cos 30 degree लिख दूँगा अब 30 degree को हम यहाँ पर क्या बोलते हैं तो इसी को हम बोलते हैं pi by six ठीके under root three upon two pi की value 180 होती है because आपको पता होगा अगर 180 degree रखें तो यह pi upon six है 6 three is 18 यानि कि यह कितना हो जाएगा 30 degree हो जाएगा तो cos से cos cancel और y is equal to कितना आ गया 30 degree आ गया और इसी 30 degree को हम लिख सकते हैं pi upon pi upon six तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि यहाँ पर जो हमारे पास range है आप यहाँ पर लिख दें कि range of range of cos inverse x is यह हमारे पास होती है कहां से कहां तक तो आप लोगों को पता होगा zero से pi के बीच में cos inverse x की range होती है तो आप यहाँ पर याद रखिए zero से pi मतलब positive होना चाहिए इत्ता जानता हूँ मैं तो pi upon six जो है वो zero से pi के बीच में like कर रहा है बताएं यहाँ पर इसको मैं open करूँ तो इसका मतलब x की value में zero रख सकता हूँ है ना 30 degree रख सकता हूँ 45 रख सकता हूँ और कहां तक 180 degree यानि zero से लेके 180 के बीच में इसकी value हो सकती है और साथ में zero भी हो सकती है और 180 degree भी हो सकती है तो आप लोगों को यह समझ में आए तो बिल्कुल आप लोग इसको like करिए और share करिए और ज़्यादा से ज़्यादा student को आप लोग share करिए तो यह question यहाँ पर जो next है question number third उसमें देखिए आप लोग क्या find करना है question number third में आप से ज़्याँ कहा है कि find principal value find principal value of आपके पास यहाँ पर है cosec inverse 2 तो सबसे पहला काम होता है इसको late कर लेना मैं इसको late कर लूँगा cosec inverse 2 को मैंने late कर लिया y अब simple मैं इसको इदर लेकर जाऊंगा तो मेरे पास 2 बचेगा और यह हो जाएगा cosec y जब inverse होता है यह इदर आएगा तो इसका inverse खतम हो जाएगा अब यहाँ पर आप देखिए ध्यान से अपने बस क्या है यहाँ पर इसको लिख सकते हैं cosec y is equal to 2 अब 2 हम देखेंगे cosec की form में कितने degree की value होती है तो आपको बता है यहाँ पर यह होती है cosec 30 degree की value 2 और cosec 30 को हम लिख सकते हैं πाई अपन 6 तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ cosec y is equal to इस 2 की जगा पर मैं लिख दूँगा cosec πाई बाए 6 जो 2 है वो cosec πाई बाए 6 की value होती है अब यहाँ पर हम यह देखेंगे कि जो range है यहाँ पर लिख दीजिए range of cosec inverse x student यह दियान रखना बहुत जरूरी है cosec inverse x की जो range होती है वो आपको पता होना जरूरी है यह होती है minus πाई बाए 2 से πाई बाए 2 के बीच में और exception होता है यहाँ पर 0 degree यानि 0 यहाँ पर नहीं होना चाहिए minus πाई बाए 2 से plus πाई बाए 2 के बीच में होना चाहिए तो हम देखेंगे जो πाई बाए 6 है वो तो हमारे पास 30 degree है और हम क्या कहे रहे minus πाई बाए 2 से plus πाई बाए 2 यह चल जाएगी यानि कि minus 90 भी हो सकती है और उससे छोटी minus 60 भी हो सकती है और minus 45 भी हो सकती है और 30 भी हो सकती है तो बताओ यह जो 30 degree है इन दोनों के बीच में लाइक कर रहा है इसलिए हम यहाँ पर इसकी range को यानि कि हम लिख सकते है y is equal to pi by 6 यही इसकी principle value है अगर आपको next video चाहिए तो आप comment करके जरूर बताइए